Hello everyone, I hope आप सब ठीक होंगे। चलिए आज का वीडियो देख रहे हैं हम factor affecting price of a product. एक प्रोडक्ट का प्राइस रखते इस टाइम कौन से कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करेंगे प्राइसिंग रखने में, वो आज इस वीडियो में देखेंगे। या तो आप स्टूडेंट हैं, स्टूडेंट आप मेरा वीडियो देख रहे हैं, या आप बिजनेसमैन हो, आप दोनों के लिए भी ये वीडियो हेल्पफुल रहने वाला है। चलिए देखते हैं फैक्टर्स कौन से कौन से हैं जो प्रोडक्ट को अफेक्ट करते हैं। इसमें देखिए दो फैक्टर्स आएंगे, एक इंटरनल फैक्टर्स, एक एक्सटर्नल फैक्टर्स। इंटरनल फैक्टर्स मतलब जो कंपनी के अंदर के जो फैक्टर्स हैं जो प्राइसिंग रखने में अफेक्ट करते हैं उसे इंटरनल फैक्टर्स बोलते हैं। और जो एक्सटर्नल फैक्टर्स मतलब कंपनी के बाहर के जो जो भी चीज़ें जो एक प्राइस रखने के प्रोडक्ट को अफेक्ट करेंगे उसे एक्सटर्नल फैक्टर्स कहेंगे। मैं आपको इससे पहले बता दूं, मैंने मार्केटिंग जो B.Com NEP syllabus first sem का जो सिलेबस है मैंने वो स्टार्ट कर दिया है। मैंने पिछले दो लेसन्स के वीडियो अपलोड कर दिए हैं, मेरे चैनल में जाकर देख लीजिए। चलिए एक एक से डिटेल में डिटेल में देखेंगे क्या क्या कौन से कौन से फैक्टर्स हैं। फर्स्ट आ गया इंटरनल फैक्टर्स। इंटरनल फैक्टर्स मतलब जो भी कंपनी के अंदर के जो भी चीज़ें रहेंगे जो एक प्रोडक्ट की प्राइस को रखने में अफेक्ट करेंगे उसे इंटरनल फैक्टर्स कहेंगे। इसमें बहुत ही सारे फैक्टर्स आएंगे, मगर मैं आपको चार ऐसे फैक्टर बताऊंगा जो मेन फैक्टर है जो अफेक्ट करेंगे प्राइस रखने में। चलिए एक एक से देखते हैं चार फैक्टर्स इंटरनल इंटरनल फैक्टर्स में। फर्स्ट है cost. While fixing the prices of the product, the firm should consider the cost involved in producing the product. Thus, cost incurred both the variable and fixed cost. Thus, while fixing the prices, the firm must be able to recover both variable and fixed cost. So, जब प्रोडक्ट जब आप प्रोडक्ट बना रहे हैं तो आपको कितना कॉस्ट लग रहा है प्रोडक्ट बनाने में, वो सब आ, वो सब प्रोडक्ट के कॉस्ट ही हम नज़र में रखते हुए अपना प्राइस रखना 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 होगा। Thus includes variable and fixed cost. आपको ये भी देखना होगा कि वेरिएबल कॉस्ट कितना लग रहा है और फिक्स्ड कॉस्ट कितना लग रहा है, वो भी आपको देखना होगा। Thus while fixing the prices the firm must be able to recover both variable and fixed cost. जब आप एक प्रोडक्ट बेच रहे हैं तो आप ये दोनों भी कॉस्ट जो variable cost and fixed cost जो आपको लगा है प्रोड्यूस करने में वो सारा आप निकाल पाना, वैसे आप प्राइस रखना प्रोडक्ट का। अब फिक्स्ड कॉस्ट क्या होता है? फिक्स्ड कॉस्ट मतलब जो एक ही कॉस्ट होता है, मतलब जैसे बिल्डिंग का रेंट हो गया वो चेंज नहीं होता महीना महीना, ऐसे इसको फिक्स्ड कॉस्ट कहेंगे। अब जैसे वेरिएबल कॉस्ट मतलब इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस, मतलब ये चेंज होता है, एक महीना अलग आता है, एक महीना अलग आता, जो चेंज होता है उसे वेरिएबल कहते हैं। फिक्स्ड मतलब जो फिक्स्ड रहता उसे फिक्स्ड कॉस्ट कहते हैं। तो जब भी आप एक प्रोडक्ट का प्राइस रख रहे हैं तो आप ऐसा प्राइस रखना कि आपका कॉस्ट जितना भी लगा प्रोडक्शन में वो आप पूरा पूरा निकाल पाएँ, और पूरा निकाले के बाद आपको थोड़ा प्रॉफिट हो, वैसा आप वैसा आप अपना प्रोडक्ट का प्राइस रखना।
ये था फर्स्ट फैक्टर। अब सेकंड फैक्टर देखते हैं। सेकंड फैक्टर है the pre determined objectives. While fixing the prices of the product, the marketer should consider the objectives of the firm. आपके फ-, आपके जो भी ऑब्जेक्टिव्स रहते हैं ए-, एक प्रोडक्ट बनाने से पहले, वो आपके पूरा ऑब्जेक्टिव्स पूरे होना जब आप प्राइस रख रहे हैं इस टाइम। अब देखते हैं, for, for instance if the objective of a firm is to increase profit then it may charge a higher price, and of the objectives to capture a large market share and then it may charge a lower price. अगर आपका, अगर आपका मन है, आपका ऑब्जेक्टिव है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाना है तो आप ज़्यादा प्राइस रख सकते हैं। अगर आपका ये मन है, ये आपका ऑब्जेक्टिव है कि मेरा ज़्यादा से ज़्यादा सेल होना, हर मार्केट में मेरा, मेरा प्रोडक्ट होना, बोल तो आप प्रोडक्ट का प्राइस लो रखिए। वही कहा है, अगर जब आप जब आप प्राइस रख रहे हैं तो आपके जो भी ऑब्जेक्टिव्स है वो पूरा माइंड में रख के ही आपको प्राइस रखना चाहिए। ये था सेकंड फैक्टर। अब बढ़ते हैं third factor, image of the firm. The prices of the product may also be determined on the basis of the image of the firm in the market. आप एक एक प्राइस, अब एक प्राइस के प्रोडक्ट भी आ, जान लिए जाते हैं, जैसे रखे जाते हैं, उनके इमेज कितना है मार्केट में, इमेज के हिसाब से प्रोडक्ट का प्राइस रखा जाता है। For example, H U L can demand higher price for the products as they enjoy goodwill in the market. H U L जो हिंदुस्तान यूनिवर यूनिवर्स लिमिटेड जो कंपनी है, वो अपने प्रोडक्ट का प्राइस ज़्यादा से ज़्यादा रख सकती है क्योंकि उसका इमेज है, उसका गुडविल है मार्केट में। इसलिए ये भी फैक्टर अफेक्ट करता है प्राइस रखते इस टाइम, मतलब इमेज, इमेज के हिसाब से भी प्राइस का प्रोडक्ट रखना चाहिए। अगर पूरा नीचे प्राइस रखेंगे तो वो समझेंगे कि प्रोडक्ट ख़राब है, इसलिए इमेज के हिसाब से भी प्रोडक्ट का प्राइस रखा जाता है। लास्ट फैक्टर देखते हैं इंटरनल फैक्टर में, promotional activities. The promotional activity undertake by the firm also determines the price. अगर प्रमोशनल एक्टि-, प्रमोशनल एक्टिविटीज़ में भी जितना भी खर्चा आया वो सब खर्चा भी रख कर प्राइस रखा जाता है प्रोडक्ट का। If the firm incurs heavy advertisements and sales promotion costs, then the, then the pricing of the product shall be kept high in order to recover the cost. अगर एडवर्टाइजमेंट्स में या तो सेल्स प्रमोशन में अगर बहुत ही ज़्यादा आपका पैसा लग रहा है या फर्म का पैसा लग रहा है तो वो अपने, अपने अपने प्रोडक्ट का प्राइस हाई रख सकती है, तो भी एक फैक्टर होगा जो प्रोडक्ट की प्राइस में अफेक्ट करेगा। ये थे चारों फैक्टर्स। फर्स्ट था कॉस्ट, सेकंड था प्री डिटरमाइंड ऑब्जेक्टिव्स, थर्ड था image of the firm and fourth था प्रमोशनल एक्टिविटी। ये जो सारे जो इंटरनल फैक्टर्स जो कंपनी को अफेक्ट करते हैं एक प्राइस, प्रोडक्ट का प्राइस रखने में। I hope आपको इंटरनल फैक्टर समझ में आए होंगे। अब बढ़ते हैं एक्सटर्नल फैक्टर्स। एक्सटर्नल फैक्टर्स मतलब जो भी कंपनी के बाहर के फैक्टर्स है जो कंपनी को एक प्रोडक्ट का प्राइस रखने में अफेक्ट करते हैं उसे कहते हैं एक्सटर्नल फैक्टर्स।
इसमें मैं आपको चार एग्जांपल दूंगा, चार फैक्टर्स बताऊंगा। चलिए एक एक से देखते हैं। फर्स्ट है competition. While fixing the prices of the product, the firm needs to study the degree of competition in the market. जब भी जब भी एक कोई भी कंपनी अगर प्रोडक्ट का प्राइस रख रही है या तो फिर आप आप एक प्रोडक्ट का प्राइस रख रहे हो तो आप आपको ये देखना होगा कि कंपटीशन मार्केट में कितना है। If there is a high competition the prices must be kept low to effectively face the competition and the if the competition is low the prices may be may be kept high. अगर मार्केट में कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा है तो आप अपने प्रोडक्ट का प्राइस कम रखिए, क्योंकि आपसे कस्टमर अट्रैक्ट होंगे और आपका प्रोडक्ट ज़्यादा से ज़्यादा सेल होगा। अगर कंपटीशन कम है मार्केट में तो आप अपना प्रोडक्ट का प्राइस ज़्यादा भी रख सकते हैं, ज़्यादा सेल होने के लिए, ज़्यादा प्रॉफिट कमाने के लिए। इसलिए कंपटीशन कितना है मार्केट में वो देखकर आप प्रोडक्ट का प्राइस रखना चाहिए। ये भी एक फैक्टर है जो अफेक्ट करता है प्रोडक्ट का प्राइस में। अगर ज़्यादा कंपटीशन रहा तो आपको प्रोडक्ट का प्राइस कम रखना होगा, इसलिए अफेक्ट करता है ये फैक्टर। चलिए सेकंड देखते हैं। सेकंड है consumers. The marketer should consider the various consumer factors while fixing the prices. The consumer factors that must be considered including the price sensitivity of the buyer, purchasing power and so on. Consumers तो main potential of the market है, कंज्यूमर की वजह से ही हमारा सब प्रोडक्ट बिकता है। तो आपको कंज्यूमर्स के कुछ फैक्टर्स होंगे जिसको आपको माइंड में रखना होगा। आप कंज्यूमर्स के फैक्टर्स क्या क्या रहते हैं, प्राइस सेंसिटिव मतलब उनका कितना परचेस कर सकते हो कितना नहीं, उनका परचेजिंग पावर देखना, उसके बाद ही आपका आपके प्रोडक्ट का प्राइस रखना चाहिए। अगर उनका परचेजिंग पावर ज़्यादा नहीं होगा तो आपको ये फैक्टर है जो भी आपको अफेक्ट करेगा प्राइस रखने के लिए। इसलिए आप कौन सी सोसाइटी में जाकर प्रोडक्ट बेच रहे हैं, कौन से मार्केट में प्राइस रख रहे हैं, वो मार्केट में कंज्यूमर्स कौन से आएंगे, उनके परचेजिंग पावर देखकर आपको प्रोडक्ट का प्राइस रखना होगा। नेक्स्ट है government control. Government rules and regulations must be considered while fixing the prices. In certain products government may announce administrative prices and thereby the marketer has to consider such regulation while fixing the prices. Government के जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं प्राइजेस रखने में, उसके हिसाब से आप प्रोडक्ट का प्राइस रखना चाहिए। अब कुछ प्रोडक्ट्स में क्या, अब कुछ प्रोडक्ट्स में क्या रहता है, गवर्नमेंट उस प्रोडक्ट का प्राइस अनाउंस करती है, इसलिए आपको वैसे ही प्रोडक्ट का प्राइस रखना होगा। अब जैसे फॉर एग्जांपल ले लेते हैं हम कोकोनट ऑयल या तो फिर सनफ्लावर ऑयल ले लीजिए आप, इसका प्राइजेस हर हर टाइम न्यूज़पेपर में प्राइजेस आते हैं। न्यूज़पेपर में जो प्राइस है आपको उस उस प्राइस में आपको प्रोडक्ट बेचना होगा। इसलिए कुछ प्रोडक्ट ऐसे रहते हैं जो गवर्नमेंट भी गवर्नमेंट जो बोलती है वो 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 में आपको बेचना होगा। इसलिए आपको गवर्नमेंट के जो भी फैक्टर्स है, जो भी रूल्स है एंड रेगुलेशंस है, वो आपको माइंड में रखते हुए आपके आपके प्रोडक्ट का प्राइस रखना चाहिए। लास्ट है चैनल इंटरमीडिएटरीज। चैनल इंटरमीडिएटरीज मतलब इंटरमीडिएटरीज मतलब एक प्रोड्यूसर है और कंज्यूमर है। प्रोड्यूसर और कंज्यूमर, प्रोड्यूसर तो जाके डायरेक्ट कंज्यूमर को गुड्स नहीं बेचेगा। अब बीच में कौन आते हैं? होलसेलर। होलसेलर क्या करता, प्रोड्यूसर्स के पास से गुड्स लेता और वो जाकर किससे बेचता? रिटेल शॉप में बेचता और रिटेलर आ गया। अब रिटेलर कौन सा कंज्यूमर बेचता है? ये जो होलसेलर एंड रिटेलर है ना, वो बीच में जो आते हैं उनको ही चैनल इंटरमीडिएटरीज कहते हैं। The marketer must consider a number of channel intermediaries and their expectations. The longer the chain of the intermediaries, the higher will be the price of the products and the goods. अब एक मार्केटर को, एक प्रोड्यूसर्स को वो चैनल इंटरमीडिएट्स कौन है और उनके क्या क्या एक्सपेक्टेशन है, उनको भी माइंड में रखते हुए अपने प्रोडक्ट का प्राइस रखना चाहिए। जितने ज़्यादा इंटरमीडिएट्स आएंगे बीच में, उतना ज़्यादा प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ता जाएगा। इसलिए चैनल इंटरमीडिएट्स कितने हैं और कौन से कौन से हैं, उनके क्या एक्सपेक्टेशन है, वो सब आपके माइंड में रखते हुए आपके प्रोडक्ट का प्राइस रखना चाहिए। ये थे four factors, internal factors and external factors. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए एंड चैनल के साथ जुड़े रहिए, ऐसे आपको वीडियोस देखने को मिलेंगे। Thank you.